Hey student, welcome once again to your online classes. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम एक्सरसाइज स्टार्ट करने जा रहे हैं, यानी कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको पूरा इंट्रोडक्शन समझा दिया था कि कॉन्ग्रुएंट फिगर क्या होते हैं, कब किसी ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कहा जाता है, क्या क्या कंडीशन होते हैं जब वो कॉन्ग्रुएंट कहलाते हैं। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा होगा तो जरूर देख लीजिएगा, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में क्लिक करेंगे तो वहाँ पर भी मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं ये वाला वीडियो, जहाँ पर हमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये सॉल्व करना आपको सिखाऊंगा मैं, और सेकंड क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है, state the correspondence between the vertex, side and angles of the following pair of the congruent triangles. यानी कि हमें दो ट्रायंगल दिए हुए हैं, ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं। इसमें हमको बताना है कि कौन कौन से वर्टेक्स जो होंगे आपस में क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे, इक्वल होंगे, कौन कौन से साइड इक्वल होंगे और कौन कौन से एंगल इक्वल होंगे। तो आइए इसको कैसे लिखना है सिंपल तरीके से मैं आपको समझा देता हूँ। कुछ क्वेश्चन बता देता हूँ, जैसे फर्स्ट वाला बता देता हूँ और फोर नंबर का बता देता हूँ। दो क्वेश्चन बच जाएगा, उसको आप खुद से ट्राई कर लीजिएगा सॉल्व करना। कुछ आपके लिए भी बचना चाहिए तभी ना आप सॉल्व कीजिएगा, पूरा पूरा मैं नहीं बताऊँगा, कुछ बता देता हूँ बस। मेन मेरा यहाँ पर मोटिव यही है कि आपका मैं किसी तरीके से बेसिक जो नॉलेज है वो डेवलप कर सकूँ, यानी कि आपका क्या कर सकूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर करा सकूँ। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो फिर मैथ आपके लिए कुछ नहीं है, और अगर आप रटेंगे पूरे सॉल्यूशन को देख देख कर तो फिर मैथ आपको बहुत ज़्यादा टफ लगने लगेगा। तो आइए इसका हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट से इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट वाले में समझते हैं। यहाँ पर हमें क्या क्या करना है कि कौन कौन से वर्टेक्स कॉमन है, साइड है, ठीक है, इक्वल और एंगल्स। तो सबसे पहले हम वर्टेक्स से निकालते हैं कि कौन कौन से यहाँ पर जो हमारे वर्टेक्स होंगे वो आपस में इक्वल होंगे। तो वर्टेक्स देखो यहाँ पर ये जो है ना वर्टेक्स है, एक वर्टेक्स जिसको बोलते हैं। चलो कुछ बच्चों मान लो कि एकदम याद ही नहीं है कि क्या होता है ट्रायंगल, क्या होता है वर्टेक्स, क्या होता है साइड, तो मैं बता देता हूँ एक बार आपको अच्छे से। ये हम लोग दो ट्रायंगल ले लेते हैं, ये दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। आपस में कॉन्ग्रुएंट का मतलब मैंने लास्ट वाले वीडियो में आपको डिटेल में समझा दिया है। इसका नाम मान लो ए है, इसका नाम है बी है, इसका नाम सी है, इसका नाम ई है, इसका नाम एफ है और इसका नाम डी है, ठीक है। तब क्या होता है ना इस टाइप से कि जो हमारा वर्टेक्स होता है, ये वाला पॉइंट, इसको वर्टेक्स कहते हैं, और ये वाला पॉइंट जो है वर्टेक्स है। तो ए जो है और जो ई है ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्योंकि कॉन्ग्रुएंट का यही रूल ही है कि जो वर्टेक्स होंगे आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पर हम ए इक्वल है हमारा, तो वर्टेक्स जब इक्वल बताते हैं ना तो उसको हम ऐसे वाला एरो का दोनों साइड में एरो का साइन लगाते हैं, इस तरीके से शो करते हैं कि ए जो है हमारा इक्वल है ई के, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास जो बी है वो इक्वल रहेगा हमारे ये वाले के, एफ के। यहाँ पर हमने एफ माना है तो ये एफ के। तो यहाँ पर हमारे पास ए जो होगा, सॉरी बी जो होगा वो हमारा इस तरीके से लिखेंगे हम, इक्वल होगा एफ के। अब मान लो आप डायग्राम नहीं बनाते हो तो क्या होगा, डायरेक्ट आप यहाँ से देख करके कर सकते हो। फर्स्ट वाला फर्स्ट वाले के होगा, सेकंड वाला सेकंड वाले के होगा, थर्ड वाला थर्ड वाले के होगा, यानी कि जो सी होगा वो इक्वल होगा डी वाले वर्टेक्स के। ये हो गया हमारे वर्टेक्स पूरे इक्वल। अब हमको क्या बताने थे इसमें, साइड बताने थे, तब हम साइड बता देते हैं। तो एक साइड हमारा कौन सा बनेगा, ए बी जो होगा एक साइड बनेगा। देखो यहाँ पर ए बी जो एक साइड बन रहा है ना, तो ए बी एक साइड होगा किसके, ई एफ के, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट लिखो ए बी जो साइड है वो इक्वल है हमारे ई एफ के, इस तरीके से। उसके बाद हमारा जो बी सी साइड बनेगा, देखो ये वाला साइड बी सी, ये किसके इक्वल होगा, एफ डी के। तो यहाँ पर लिखो बी सी जो होगा वो इक्वल होगा एफ डी के। देन हमारे पास अब कौन सा साइड बन रहा है, देखो ए सी बन रहा है, इधर साइड बन रहा है, यानी कि ये फर्स्ट वाला और थर्ड वाला लास्ट वाला, तो ए सी जो इक्वल होगा ई डी के। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए सी जो इक्वल होगा वो ई डी के। आप देख सकते हो डायग्राम में भी ए सी जो हमारा वो इक्वल किसके हैं, ई डी के हैं। यहाँ पर ए और सी देखो ई डी के। तो इस तरीके से मैंने फर्स्ट वाला को बता दिया। एक एंगल बच गया है, एंगल भी सेम इसी तरीके से करना है, कुछ अलग नहीं है उसमें। एंगल भी हम लोग यहीं पर कर लेते हैं।
ये साइड हो गया, एक एंगल बच गया। तो एंगल में भी सेम उसी तरीके से यहाँ पर जो एंगल बन रहा है उसका नाम एंगल ए दे दो डायरेक्ट डायरेक्ट, आप चाहो तो इसका पूरा नाम दे सकते हो बी ए सी, इस तरीके से पूरा जब नाम लिखते हैं ना तो बी ए सी लिखते हैं, अदरवाइज आप शॉर्ट में अगर आपके टीचर बोलते हो शॉर्ट में लिख सकते हो, तो एंगल ए इसका नाम दे दो। तो एंगल जो ए होगा हमारा इक्वल होगा किसके, एंगल नंबर ई के होगा। एंगल जो बी होगा हमारा वो इक्वल होगा हमारे एंगल नंबर सी के, सॉरी ई के, ये वाला बी और ई ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ई सॉरी बोल रहा हूँ, ये एफ है हमारा, ई टाइप से मैंने लिख लिया तो मुझे ई दिख रहा है ये, तो एंगल नंबर एफ के। और उसके बाद जो हमारा सी है एंगल नंबर सी वो इक्वल होगा हमारे एंगल डी के। और जैसे मैंने आपको बताया कि आप चाहो तो पूरा नाम लिख सकते हो, पूरा नाम लिखने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता है। जैसे इस हम सी को डिनोट कर रहे हैं तो सी को बताने के लिए हम क्या करते हैं, ए से स्टार्ट करते हैं, जो बीच जिसको हमको डिनोट करना है ना उसको बीच में रखते हैं, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ए सी बी हो जाएगा, या फिर बी सी ए, जो भी लिखना चाहो इसका वाले, इस वाले एंगल का नाम, तो आप वो भी लिख सकते हो बड़ा सा नाम। तो वर्टेक्स, साइड और एंगल्स हमारे क्या हो गए यहाँ पर करस्पॉन्डिंग होंगे, आपस में क्या हो गया इक्वल हो गए, सॉरी करस्पॉन्डेंस बोल रहा हूँ, इक्वल हो गए। तो इस तरीके से हमारा ये कंप्लीट हो गया। बस ऐसे ही सॉल्व करना है आपको और कुछ नहीं बताना। ये वर्टेक्स होंगे हमारे, ये एंगल होंगे और ये साइड होंगे, यही हमसे क्वेश्चन ने पूछा था। आइए इसका जो हमारा फोर नंबर का है वो मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्ट यहीं पर। फोर नंबर में हमें क्या दिया हुआ था, उसमें हम डायग्राम भी नहीं बनाएंगे, देखिए डायरेक्ट बन जाएगा। हमारा ट्रायंगल जो एम पी एन है वो कॉन्ग्रुएंट है किसके, तो ट्रायंगल एस क्यू आर के, ये हमारा कॉन्ग्रुएंट है आपस में। यानी कि हम पहले वर्टेक्स लिखेंगे, तो वर्टेक्स में हमारे पास कौन कौन से इक्वल होंगे, देखो एम जो होगा वो एस के इक्वल होगा, तो एम इस तरीके से साइड लगाओ एस के। उसके बाद जो हमारा पी होगा वो आर के होगा, तो पी हो जाएगा आर के। देन फिर हमारा एन जो है वो, सॉरी पी जो होगा क्यू के हो जाएगा, पी बीच में, यहाँ पर क्यू बीच में है तो क्यू के हो जाएगा। एन जो है वो आर का हो जाएगा, तो एन जो हो जाएगा इस तरीके से आर का। अब वर्टेक्स हो गया। अब उसके बाद हमको क्या बताना है, साइड बताना है, तो साइड बता दो जल्दी से। साइड यहाँ पे एम पी लेना फर्स्ट वाला, तो एस क्यू हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एम पी, ये हो जाएगा इक्वल एस क्यू के। उसके बाद फिर पी एन लेना, तो ये क्यू आर हो जाएगा, तो पी एन इक्वल टू हो जाएगा हमारा क्यू आर के। और फिर एम और एन, शुरू वाला और लास्ट वाला, हमने बताया ना कि जो लास्ट वाला रहता है ये फर्स्ट और लास्ट मिलकर के एक साइड बनाते हैं, तो एम एन जो हो जाएगा हमारा इस तरीके से वो इक्वल हो जाएगा यहाँ से किसके, एस और आर के। तो यहाँ पर हम एस आर आर एस जो लिखना चाहो आप लिख सकते हो, दोनों साइड से लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा हो गया साइड। अब हमको एंगल बताना है, तो एंगल कौन कौन से यहाँ पर मिल रहे हैं, साफ साफ दिख रहा है। एंगल नंबर जो हमारा एम है, एंगल एम वो इक्वल किसके है, एंगल नंबर एस के, ठीक है। उसके बाद फिर हमारा जो एंगल पी है वो इक्वल किसके है हमारा, एंगल नंबर क्यू के। जो हमारा इस टाइप से वर्टेक्स रहता है ना, सेम उसी तरीके से उतर जाता है ये, बस यहाँ पर एंगल का साइन लगाना पड़ता है। एंगल नंबर जो एन है वो है इक्वल हमारे एंगल नंबर आर के। ये हो गया हमारा कंप्लीट। देखा आपने कितना सिंपल है। इस तरीके से आपको फर्स्ट के जितने भी अब दो क्वेश्चन बच गए ना उनको आप सॉल्व कर लीजिएगा। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व। आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड भी इसी वीडियो में कर लेते हैं। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है, ये रीड करते हैं क्या है। Given below are pair of congruent triangle. यहाँ पर हमें पेयर दिया हुआ है कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल का।
State the property of congruence and name the congruent triangle in each case. यानी कि हमको क्या करना है, यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल का नेम लिखना है और उसमें बताना है कि वो कौन से प्रॉपर्टी के तहत, मेन है यहाँ पर किस वो जो ट्रायंगल है वो किस कंडीशन के तहत, किस प्रॉपर्टी के तहत आपस में कॉन्ग्रुएंट हुआ है। जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट वाले इंट्रोडक्शन वाले जो हमने वीडियो बनाया था वहाँ पर आपको बताया था मैंने ना कि तीन चार कंडीशन है जिसके अकॉर्डिंग क्या होते हैं, कोई भी जो ट्रायंगल है आपस में आप एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट कर लेते हैं, एक दूसरे को पूरी तरीके से ढक सकते हैं। जैसे कि एस ए एस था हमारा, ट्रिपल एस था, है ना, ए ए एस था, ठीक है, आर एच एस था, इस तरीके से हमारा तीन चार कंडीशन था। वही कंडीशन हमको यहाँ पर बताना है कि किस कंडीशन के तहत क्या हो रहा है, ये आपस में इक्वल हो रहा है, ठीक है, एक दूसरे को ढक रहा है। तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वाले क्वेश्चन से। जैसे यहाँ देखो, ये जो हमारा ए सी जो साइड है ये वाला, और ये जो हमारा डी ई जो साइड है, ये दोनों आपस में इक्वल हैं। उसके अलावा ये वाला जो साइड हमारा दो यहाँ पर निशान लगा है ना, और ये जो साइड लगा है, यानी कि सी बी और ई एफ, ये दोनों आपस में इक्वल है। उसके बाद ये एंगल हमारा और ये एंगल आपस में इक्वल है, सी और ई। तो हमारा क्या हो जाएगा ये, यानी दो साइड होगा इक्वल और एक हमारा एंगल इक्वल हो गया। तो कौन सा कंडीशन हो जाएगा ये, साइड एंगल साइड वाला, एस ए एस वाला कंडीशन। उस तरीके से ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो इसको लिखना कैसे है बस मैं आपको वो समझा देता हूँ। सबसे पहले आप डायग्राम में ध्यान देते रहना एक साइड बुक में, ठीक है। मैं यहाँ पर डायग्राम बार बार नहीं बना रहा हूँ, फर्स्ट से हम लोग कर लेते हैं इसको। देखो हमारा जो ए सी है ये वाला, ठीक है, वो किसके इक्वल में है, वो इक्वल में है हमारे डी ई के, क्योंकि हमारे दोनों साइड में क्या लगा है, वन पीस ऐसे टिक लगा हुआ है ना, इसका मतलब समझ जाओ कि वो आपस में इक्वल है। तो ए सी जो इक्वल है हमारा डी ई के, और इसमें हम लोग कैसे लिखते हैं, इस तरीके से गिवन करके लिखते हैं। गिवन हमें दिया हुआ है, गिवन का मतलब कि दिया गया है यहाँ पर हमारे डायग्राम में ही। उसके बाद फिर क्या होता है, हमारा जो सी बी है वो साफ साफ दिख रहा है ई एफ के इक्वल में है वो वाला साइड, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सी बी इक्वल है हमारे ई एफ के, ठीक है, और ये भी हमको क्या है, गिवन दिया हुआ है। देन हमारे पास जो एंगल बन रहा है एंगल नंबर सी, उसको आप एंगल नंबर सी भी नाम दे सकते हो, और जैसे मैंने बताया कि पूरा नाम देना है तो उसका पूरा नाम क्या हो जाएगा, एंगल ए सी और बी हो जाएगा, क्योंकि सी हमको नाम देना है तो सी जो होगा वो बीच में आ जाएगा। तो आप एंगल सी भी लिख सकते हो शॉर्ट में, और पूरा लिखने के लिए टीचर बोले तो इस तरीके से लिख लेना। तो एंगल नंबर जो सी होगा वो हमारा इक्वल हो जाएगा एंगल नंबर ई के, और ये भी हमें क्या है, गिवन दिया हुआ है। तो अब यहाँ पर हमारे पास ये दो साइड हो गए और ये एक, एक यह हो गया हमारे पास, ये एक हमारा एंगल है। तो हम इसको इस तरीके से लिखते हैं कि जो हमारा ट्रायंगल बन रहा है, इस ट्रायंगल को कुछ भी आप नाम दे सकते हो, A B C E D F कुछ भी नाम दे दो। तो यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट वाला जो ट्रायंगल है ए सी बी है या फिर ए बी सी है, तो इसको हम लोग लिख लेंगे ट्रायंगल ए बी सी, वो क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा। कॉन्ग्रुएंट का साइन इस तरीके से लगता है, कॉन्ग्रुएंट होगा हमारे दूसरे वाले ट्रायंगल के। दूसरे वाले ट्रायंगल का नाम हम क्या दे देते हैं, ई एफ डी दे देते हैं। एफ ई डी जो भी आप लिखना चाहो कहीं से भी उठा करके उसका नाम दे सकते हो, बस जो हमारे वर्टेक्स उसमें दिए हुए हैं ना वो यूज़ कर लेना उन लेटर्स को। तो हम यहाँ पर डी ई एफ लिख देते हैं क्योंकि ये लाइन से ए बी सी डी के तरीके से हो जाएगा। तो ये हमारे ए बी सी डी जो है वो ट्रायंगल डी एफ के कॉन्ग्रुएंट में है, और किस कंडीशन के थ्रू ये है मेन वही बताना है हमको ना कि कौन सा प्रॉपर्टी यहाँ पर काम कर रहा है। तो हमारे यहाँ पर ये दो साइड वाला और एक एंगल वाला, जिसको हम क्या बोलते हैं, S A S, side angle side, और इसको कंडीशन, जैसे मैंने आपको वहाँ पर भी बताया था फर्स्ट वाले में कि डायरेक्ट आप कंडीशन लिखना तो भी काम चल जाएगा। तो S S S A S condition के थ्रू ये क्या आपस में कॉन्ग्रुएंट है। ये हो गया हमारा कंप्लीट फर्स्ट क्वेश्चन। इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चन करना है। आज मैं करते जाता हूँ फटाफट, क्योंकि थोड़े से अलग अलग टाइप के क्वेश्चन है तो आपको सभी को थोड़ा सा समझाना जरूरी है। आइए मैं सेकंड और बताता हूँ, थोड़ा सा डायग्राम दिखा लेता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए एक बार।
देखो ये हमारा कैसा है, ये राइट एंगल वाला प्रॉपर्टी है ना, इसका मतलब साफ साफ समझ में आ जा रहा है कि जो हमारा आर एच एस वाला प्रॉपर्टी था वो यहाँ पर काम करेगा। आर एच एस का मतलब राइट एंगल, हाइपोटेन्यूज और फिर एक साइड। तो यहाँ पर देखो ये वाला और ये वाला हमारा राइट एंगल है, तो ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ये हाइपोटेन्यूज जो है हमारा, ये हाइपोटेन्यूज से इक्वल होगा, और ये जो हमारा साइड है और ये जो साइड आपस में इक्वल है। साफ साफ दिख रहा है डायग्राम के थ्रू हमें गिवन दिया हुआ है। तो बस ये हमारा आर एच एस जो हमारा कंडीशन होगा उसके थ्रू आंसर आ जाएगा। मतलब कि आपको बस केवल डायग्राम देखना है और आपको आंसर पता चल जाना चाहिए। हाँ, लिखने का काम आपको करना है, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, बाकी डायग्राम देख के आपको आंसर पता चल जाना चाहिए, तभी आप समझो कि आपको समझ में आ गया है। तो यहाँ पर हमारा जो एंगल एन है, ठीक है, ये वाला, या फिर एंगल पी जो फर्स्ट वाला है, या फिर एन जो भी आप लिखना चाहो। एंगल एन मैंने सेकंड वाले से लिख लिया है, कोई दिक्कत नहीं है। एंगल एन जो है वो एंगल पी के इक्वल में है, दोनों क्या है 90 डिग्री के हैं, ठीक है, 90 डिग्री गिवन या फिर 90 डिग्री ईच जो लिखना है आपको लिख सकते हो, दोनों हमारे 90 डिग्री के हैं। उसके बाद जो हमारा साइड है पी क्यू, छोटा वाला नीचे साइड, तो पी क्यू जो है वो इक्वल है उधर वाले एम एन के, तो यहाँ पर एम एन लिख दो, ठीक है। और ये हमारा क्या है, ये भी गिवन में है, तो इसको गिवन लगा दो इस तरीके से। देन हमारे पास जो हाइपोटेन्यूज़ है, कौन सा, P R, sorry P R बोल रहा हूँ, ये आर क्यू, इसको हाइपोटेन्यूज़ कहा जाता है राइट एंगल में, ठीक है। आर क्यू ये आपने पहले पढ़ रखा है, तो यहाँ से हम लिखेंगे कि जो हमारा आर क्यू है हाइपोटेन्यूज़ वो इक्वल है दूसरे वाले हाइपोटेन्यूज़ के, जिसका नाम है एम एल लिख दो या फिर एल एम लिख दो, एल एम लिख देता हूँ मैं। ये भी हमारे पास क्या है, गिवन में दिया हुआ है। ये वाला जो हाइपोटेन्यूज़ है ये इक्वल है इस वाले हाइपोटेन्यूज़ के, तो इसका नाम एम एल लिखो या एल एम लिखो, बात एक ही है। तो इस तरीके से हमारे ये तीनों क्या हो गए, आपस में इक्वल हो गए। तो जब कभी भी तीन इक्वल हो जाते हैं तो समझ जाना कि वो क्या है, हमारा एक कॉन्ग्रुएंट फिगर दिया हुआ है। इसका मतलब इसका भी हम नाम दे देते हैं हम लोग कुछ भी, R P Q R, P Q R लिख देते हैं, थोड़ा सा अल्फाबेटिकली जम जाएगा। तो हमारा जो ट्रायंगल पी क्यू आर है ना वो कॉन्ग्रुएंट है कुछ वाले ट्रायंगल के, दूसरे वाले ट्रायंगल के, जिसका नाम है हमारा एम एन, या फिर एल से स्टार्ट करते हैं, एल एम एन कर लेते हैं इसका नाम, एल एम एन के। और इस किस कंडीशन से है, तो ये हमारा राइट एच यानी कि हाइपोटेन्यूज ऑफ इस साइड, ये वाले कंडीशन से ये क्या आपस में इक्वल है, यानी कि कॉन्ग्रुएंट है। इस तरीके से आपको बताना है, कंडीशन अप्लाई कर देना है और बता देना है कि ये, ये आपस में इक्वल थे, इसीलिए ये क्या हुआ, हमारा कॉन्ग्रुएंट हो गया। ये जो थर्ड वाला डायग्राम है उसको देख लेते हैं। तो थर्ड वाला मैं यहीं पर आपको डायरेक्ट बता देता हूँ, इसको हम पेंसिल से यहीं पर सॉल्व कर लेते हैं। साफ साफ दिख रहा है कि ये जो हमारा है डबल टिक लगा है, यहाँ पर सिंगल से स्टार्ट करते हैं। ये वाला और ये वाला हमारा क्या होगा, इक्वल होगा, यानी कि एक्स वाई जो होगा वो इक्वल होगा हमारे किसके, ये वाले टी आर के या फिर आर टी जो लिख लो आप, ठीक है। उसके अलावा जो हमारा ये डबल टिक लगा, ये डबल टिक लगा, तो ये दोनों आपस में इक्वल होंगे, एक्स और जेड इक्वल हो जाएगा हमारे आर एस के। उसके बाद फिर हमारा ट्रिपल टिक वाला ये है और ये है, तो हमारा जो वाई जेड है वो इक्वल हो जाएगा हमारे यहाँ से एस टी के, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे तीनों साइड इक्वल हो गए, साइड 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 इक्वल हो गए। तो हमने पढ़ा है ना कि जब तीनों साइड इक्वल होते हैं तब क्या होता है, वो क्या हो जाता है, हमारे एक कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल कहलाते हैं। वो दोनों ट्रायंगल अगर तीनों साइड उनके इक्वल हैं तो वो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल कहलाते हैं। हाँ, एंगल जब इक्वल रहते हैं तब नहीं कहलाते, ये चीज़ मैंने आपको डिटेल में समझा दिया था फर्स्ट वाले वीडियो में। लेकिन यहाँ पर हमारे साइड इक्वल है तो इसको हम लिखेंगे कि ये दोनों आपस में इक्वल है, इसका भी कुछ नाम दे देना आप, एक्स वाई जेड लिख देते हैं इसको। ट्रायंगल एक्स वाई जेड जो है वो कॉन्ग्रुएंट है हमारे किस वाले ट्रायंगल के, तो आर एस टी के, तो आर एस टी के। और यहाँ पर ये किस कंडीशन से है, तो साइड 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 वाले कंडीशन से ये आपस में कॉन्ग्रुएंट है, क्योंकि इसके तीनों साइड जो आपस में इक्वल है। कंप्लीट हो गया थर्ड वाला। फोर वाला देख लेते हैं। यहाँ पर ये वाला साइड और ये सॉरी एंगल और एंगल यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट है, यानी इक्वल है, ये वाला और ये वाला एंगल इक्वल है। उसके अलावा ये साइड और ये साइड इक्वल है, यानी कि दो एंगल और एक साइड है। इसका मतलब कौन सा होगा हमारा रूल, ए एस ए वाला, एक दो एंगल हो जाएंगे ए एस ए और एक साइड वाला। तो यहाँ पर भी ऐसे ही लिखना है आपको कि एंगल जो एफ है हमारा वो इक्वल है हमारे एंगल नंबर एम के, इस तरीके से एंगल एम के। फिर एंगल नंबर जो ई है वो इक्वल है हमारे किसके, एंगल नंबर एन के। और फिर लास्ट में हमारे पास ये जो साइड है हमारा ई एफ वो इक्वल है इधर वाले साइड एम एन के, इस तरीके से। तो हमारे पास ये भी क्या हो जाएगा, एक इक्वल ट्रायंगल बन जाएगा। कुछ भी नाम दे देना इस ट्रायंगल का, ई एफ डी, डी से स्टार्ट है तो डी ई एफ दे देते हैं। तो ट्रायंगल डी ई एफ जो होगा हमारा कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा यहाँ पर एम एन पी के। तो यहाँ पर लिख दो ट्रायंगल एम एन पी। और कंडीशन बताना सबसे ज़्यादा जरूरी है, ट्रायंगल का नाम भी बताना है और कंडीशन भी। तो कंडीशन क्या हो जाएगा इसका, दोनों आपस में किस तरीके से कौन सी कंडीशन से हैं, ए एस ए। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कैसे हो गया वो, क्योंकि दो हमारे एंगल हैं ये दोनों और एक साइड है, तो ए एस ए उसको नाम देते हैं, A S A condition. Last वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा अच्छे से समझना। ये जो फाइव नंबर में है, यहाँ पर हमको देखो कंफ्यूज करने के लिए तीन एंगल जो है ना आपस में इक्वल दे दिए हैं, लेकिन मैंने आपको बताया था ना फर्स्ट वाले वीडियो में कि अगर तीनों एंगल इक्वल हैं तो एंगल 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 ऐसा कोई कंडीशन नहीं है कि तीनों एंगल अगर इक्वल हैं तो हमारा जो ट्रायंगल होगा वो इक्वल होगा। हाँ, यहाँ पर तो दिख रहा है कि ये एक दूसरे को ढक लेंगे, लेकिन हमेशा के लिए ज़रूरी नहीं है, यानी कि तीनों एंगल सेम भी हो सकते हैं और साइड जो है छोटा बड़ा भी हो सकता है, जैसे कि हमने डायग्राम में देखा था पीछे साइड में, फर्स्ट वाले वीडियो में बताया था मैंने आपको डिटेल में एकदम। तो यहाँ पर हमारा एंगल तो दे दिया गया हमको, लेकिन कंफ्यूज करने के लिए दिया है। यहाँ पर अगर हम लोग ए ए ए अगर कंडीशन लगा करके इसको क्या बोल सकते हैं, कॉन्ग्रुएंट बोल देंगे तो वो गलत हो जाएगा। इसके लिए हमको क्या रूल अपनाना पड़ेगा, यहाँ पर देखो दो एंगल कोई सा भी ले लो, जैसे ये सिक्सटी डिग्री है, ये सिक्सटी डिग्री है, तो इस एंगल को और इस एंगल को ले लो आपस में इक्वल, ये एंगल ये एंगल ले लो, दो एंगल इक्वल हो जाएगा। उसके बाद ये जो साइड है, ये बीचों बीच वाला साइड, ये इस वाले ट्रायंगल में भी और इस वाले ट्रायंगल में भी, दोनों के लिए काम कर रहा है, इसका मतलब दोनों में क्या होगा, ये इक्वल होगा। तो हमारा एंगल एंगल जो साइड है, ये वाला जो हमारा रूल है ना, उसके थ्रू ये क्या होगा, प्रूफ हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। इसमें कैसे लिखना है बता देता हूँ मैं यहीं पर आपको। जैसे यहाँ पर आप लिखना, अब देखो हमको क्या करना पड़ रहा है, मान लो जैसे हम ये दोनों एंगल का यूज़ करते हैं, इसको भूल जाते हैं, ठीक है, इस एंगल का यूज़ करते हैं तो इसका भी नाम ए है, इसका भी नाम ए है, तो अब हम नॉर्मल वाला एंगल ए नाम नहीं दे सकते, दोनों एंगल अगर नाम दे देंगे तो गलत हो जाएगा हमारा, तो इसका नाम हम कुछ और देंगे, कुछ और का मतलब बड़ा वाला नाम, तो इसका नाम हम दे देते हैं बी ए सी, इस तरीके से। तो जो हमारा बी ए सी एंगल है वो है फिफ्टी डिग्री का, ठीक है ना, यानी कि फिफ्टी डिग्री लिखने की जरूरत नहीं है, केवल बी ए सी जो है वो इक्वल किसके है हमारे डी ए सी के, इधर वाले एंगल के। तो B A C equal to angle D A C, दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। देखो दोनों में ए भी आ गया और दोनों का थोड़ा सा नाम भी अलग अलग हो गया ना, इस तरीके से करना है, क्योंकि जब हम दोनों एक ही एंगल के बारे में जब बताते हैं हम लोग, तब इस तरीके से नाम देना पड़ता है। तो ये हो गया हमारा बी ए सी और डी ए सी आपस में इक्वल, क्यों हो गया, क्योंकि ये फिफ्टी डिग्री ईच है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो फिफ्टी डिग्री ईच या फिर गिवन, जो लिखना चाहो वो लिख सकते हो। उसके अलावा एंगल नंबर बी जो है एंगल नंबर डी के इक्वल में है, तो angle B equal to angle D, और ये भी क्या हमें गिवन दिया हुआ है 70 डिग्री दोनों, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग तीसरा वाला एंगल नहीं लेंगे, नहीं तो गलत हो जाएगा। अब हम क्या लेंगे, साइड लेंगे, ये वाला, यानी कि ए सी जो हमारा है वो दूसरे वाले ए सी के इक्वल में है, A C equal to A C, और ये कैसे इक्वल है, क्योंकि दोनों में वो कॉमन है, तो यहाँ पर हम कॉमन लिखते हैं इस तरीके से। ए सी जो है हमारा, ये पहला लाइन, दूसरा लाइन और तीसरा लाइन में आप लिखोगे A C equal to A C, और क्यों है दोनों आपस में इक्वल, क्योंकि वो कॉमन है, एक ये वाले में भी कॉमन है और इस वाले कॉमन में भी ये वाला जो लाइन है कॉमन है। तो अब हमारा दो एंगल हो गया और एक साइड हो गया, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ए बी सी जो है ट्रायंगल, इस तरीके से ट्रायंगल ए बी सी वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा दूसरे वाले ट्रायंगल के ए डी सी या फिर जो भी इसका नाम दे दो आप ए सी डी, ठीक है। और किस कंडीशन से होगा, तो इसी वाले कंडीशन से होगा, तो यहाँ पर आप लिख देना कंडीशन ए एस ए, ये हो जाएगा हमारा कंप्लीट। तो आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कैसे क्वेश्चन नंबर 1 और 2 सॉल्व करना है। ये हम बेसिक से जानकारी थी, लेकिन थोड़ा सा लंबा था, बहुत सारे क्वेश्चन थे तो समझाना पड़ गया, इसलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर मैं आपको आगे क्वेश्चन समझा दूंगा। Thank you for watching.